Hey friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, मैं आज के वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ फर्स्ट लव अगेन के एपिसोड फोर को। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस ना हो। और अब बिना देर किए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है जहां हायोन रोता हुआ जा रहा होता है और वो फर्स्ट डे से जब से युनसुक से मिला तब से लेकर आज तक युनसुक ने उससे कभी भी अच्छे से बात नहीं किया। वो उसे हमेशा यही बोलता रहा कि वो उसे लाइक नहीं करता, उसका चेहरा वो दोबारा नहीं देखना चाहता और उसने हायोन को अकेले मेट्रो से जाने तक के लिए छोड़ दिया था। ये सारी बातें याद करके वो बहुत रो रहा होता है। तभी युनसुक पीछे से भागता हुआ आता है और उसे रोकता है और उसके आंसू पोंछता है। तो हायोन उसे किस कर लेता है, जिसके बाद युनसुक भी उसे लॉन्ग किस करता है और दोनों एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं। इसी बीच युनसुक अचानक रुककर हायोन को सॉरी बोलता है और कहता है कि उसने गलती कर दी और जिससे हायोन अपसेट हो जाता है। वो युनसुक को बोलता है कि वो सॉरी क्यों कह रहा है, उसने क्या गलती की है। और वो रोता हुआ बोलता है कि वो सॉरी तब कहे जब वो सच में गिल्टी फील कर रहा हो और वो उससे सॉरी नहीं कहेगा। ये बोलकर वो जाने लगता है। तभी वहाँ पे जिनयुक आता है और वे युनसुक का हाथ पकड़ लेता है और बोलता है कि वो क्या करना चाहता है। हायन रुक जाता है और जिनयुक को अपने साथ लेकर चला जाता है। आगे उन दोनों को साथ बैठे दिखाया जाता है। जिनयुक उससे पूछता है कि आखिर बात क्या है। हायन बोलता है कि कुछ भी नहीं और वो उसे साथ चलकर ड्रिंक करने को कहता है। दूसरी तरफ युनसुक को अपने घर पे बहुत परेशान दिखाया जाता है। वो समझ नहीं पा रहा होता कि वो क्या करे। दूसरी तरफ हायन और जिनयुक को साथ में ड्रिंक करते दिखाया जाता है। हायन बोलता है कि उसकी दीदी हमेशा ये बात कहती है कि जब लाइफ बहुत कड़वी हो जाए तो शराब मीठी लगने लगती है। पहले उसे ये बात अजीब लगती थी, पर अब ये बात उसे समझ आने लगी है। जिनयुक उसे कहता है तो क्या वो उसे बताएगा कि आखिर चल क्या रहा है। हायोन बहुत ज्यादा नशे में होता है और वो बोलता है कि युनसुक को लगता है कि सॉरी बोलने से सब ठीक हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ युनसुक को ड्रामा लिखते दिखाया जाता है, पर वो बिल्कुल भी कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाता और वो बहुत परेशान होने लगता है। आगे नेक्स्ट मॉर्निंग उसकी आंख खुलती है जहां वो सोफे पे सोया होता है और जैसे ही घर का डोर बेल बजता है वो बहुत खुश हो जाता है। उसे लगता है कि शायद हायोन आया होगा। वो रेडी होकर बाहर जाता है पर वहाँ उसकी कोई डिलीवरी आई होती है जिसे देखकर वो नाराज हो जाता है। अंदर आकर वो हायोन को मैसेज करने की सोचता है कि वो कहाँ पर है, पर वो उसे मैसेज नहीं कर पाता। तभी अगेन डोर बेल बजती है और इस बार हायोन आया होता है। युनसुक गेट ओपन कर देता है तो हायोन अंदर आता है, पर वो युनसुक से बात नहीं करता।
और वो सोफे पे जाकर बैठकर काम करने लगता है। युनसुक को समझ नहीं आता कि वो क्या करे तो वो हायन को पानी लाकर देता है, जिससे हायन उसे thank you कहता है। युनसुक उसे पूछता है कि क्या उसकी तबीयत खराब है। हायन बोलता है कि वो बिल्कुल ठीक है। युनसुक कहता है कि उसे हायन से कुछ बात करनी है। हायन कहता है कि वो जानता है और स्टोरी खत्म होने में बस तीन ही पार्ट रह गए हैं और सिनबी ने उसे वही फिर से चेक करने को कहा है। अगर युनसुक को कुछ चेंज करवाना हो तो वो उसे बोल सकता है। उसने उसे सारा सब कुछ सेंड कर दिया है, बस वो एक बार चेक कर सकता है। युनसुक बोलता है कि उसे इस बारे में बात नहीं करनी थी और वो तेज आवाज में बोलता है। फिर वो हायुन को सॉरी कहता है। हायुन बोलता है कि वो आजकल बहुत ज्यादा सॉरी बोल रहा है और वो बोलता है कि उसका काम हो गया है तो अब उसे जाना होगा। ये कहकर वो जाने लगता है। युनसुक कहता है तो क्या वो सच में जा रहा है? हायुन बोलता है कि उसने सुना है कि उसे एडिटर के साथ काम करना पसंद नहीं है। युनसुक बोलता है कि ये बात उसे किसने कहा? हायुन बोलता है कि उसे सिनबी ने ये बात बताई है। युनसुक बोलता है कि ये क्या बकवास है और हायुन जाने लगता है, पर युनसुक उसे बोलता है कि वो उसे ड्रॉप कर देगा। मतलब युनसुक को भी ऑफिस में कुछ काम है और उसे सिनबी से मिलना है। आगे हमें दिखाया जाता है कि दोनों साथ में रेडी होकर जा रहे होते हैं। युनसुक हायुन को लास्ट नाइट के लिए कुछ बातें बोलने की सोचता है, पर हायुन उसकी बात पे ध्यान नहीं देता और हायुन ऑफिस पहुंचता है और उसके पीछे युनसुक होता है। युनसुक सिनबी को अकेले में बात करने के लिए ले जाता है। सिनबी युनसुक को ऊपर से नीचे अच्छे से देखने लगती है और कहती है कि उसने इतनी अच्छी ड्रेसअप क्यों की है। युनसुक बोलता है कि बस यूं ही, पर क्या वो आज का दिन हायन को अपने साथ ले जा सकता है और वो सिनबी से लास्ट डे के लिए सॉरी बोलता है। कहता है कि लास्ट डे का उसका बिहेवियर बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। उसे पता है कि सिनबी कितनी मेहनत कर रही है बस युनसुक के लिए और वो युनसुक की बहुत फिक्र भी करती है, तो सारी की सारी गलती बस युनसुक की है। सिनबी उसके माथे को चेक करने लगती है कि कहीं उसकी तबीयत तो खराब नहीं है। वो बोलती है कि नॉर्मली तो वो ऐसे बातें नहीं करता और ये सब बस प्यार का जादू है और प्यार किसी भी इंसान को इंसान बना देती है। वो युनसुक को एक फाइल किसी कंपनी को पहुंचाने को कहती है और वो बोलती है कि इसके बदले वो हायन को अपने साथ ले जा सकता है, तो युनसुक उसकी बात मान लेता है। ऑफिस का एक स्टाफ युनसुक को बोलता है कि आज उसका बर्थडे है, क्या इसीलिए उसने इतना अच्छा ड्रेसअप किया है। युनसुक कहता है कि वो तो हमेशा ऐसे ही कपड़े पहनता है। हायन ये सारी बातें सुन लेता है और फिर सिन भी हायन को कहती है कि वो युनसुक के साथ जाए। आगे हायन और युनसुक ऑफिस से बाहर निकलते हैं और हायन युनसुक को कहता है कि उसका काम खत्म हो गया है तो अब वो अपने घर जा रहा है, पर युनसुक उसे बोलता है कि वो अपना विश कार्ड यूज करना चाहता है और उसने जो हायन के बदले ड्रिंक की थी और सिनबी ने बोला था कि हायोन को इसके बदले युनसुक की एक बात माननी होगी। तो हायोन युनसुक से पूछता है कि उसकी क्या विश है। युनसुक बोलता है कि वो चाहता है कि आज का पूरा दिन हायोन उसके साथ रहे। हायोन उसकी बात सुनकर थोड़ा चौंक जाता है। तभी वहाँ पे जिनयुक आता है और वो हायोन की शूलेस बांधने लगता है और ये सारी चीजें युनसुक से देखी नहीं जाती। जिनयुक हायोन को बोलता है कि वो उसके सिस्टर के साथ रात में डिनर करने आया है और वो हायोन को भी साथ चलने को बोलता है, पर हायोन कहता है कि वो नहीं जा सकता और वो युनसुक की तरफ देखकर कहता है कि आज उसकी अपॉइंटमेंट है। युनसुक हायोन को साथ चलकर खाने की बात करता है और उससे पूछता है कि उसे खाने में क्या पसंद है। तो जिनयुक हायोन का फेवरेट खाना बोलने लगता है। युनसुक बोलता है कि उसने हायोन से ये बात पूछी है, ना कि जिनयुक से। जिनयुक हायोन को बोलता है कि वो उससे रात में मिले और वो लोग साथ में बियर पियेंगे। हायोन उसे ओके बोलता है और युनसुक ये सब देखकर गुस्सा होने लगता है। आगे हायोन और युनसुक को साथ में रेस्टोरेंट पे खाते दिखाया जाता है। युनसुक हायोन से पूछता है कि क्या हायोन और जिनयुक एक दूसरे के बहुत क्लोज है। हायोन कहता है कि हाँ, वो अपने फैमिली से भी ज्यादा उसके साथ टाइम स्पेंड करता है और वो दोनों अमेरिका में भी साथ में थे। ये सुनकर युनसुक चौंक जाता है और बोलता है कि मतलब वो दोनों साथ में रहते थे। हायोन बोलता है जैसे दो फ्रेंड्स रहते हैं वैसे, इसमें अजीब क्या है। युनसुक बोलता है कि जिस तरह से जिनयुक हायोन को देखता है ऐसे फ्रेंड्स नहीं देखते, जिसे हायोन मुंह बना लेता है। तो युनसुक बोलता है कि ठीक है और वो खाने पे ध्यान दे। तो हायोन स्माइल करने लगता है और वो युनसुक को हैप्पी बर्थडे कहता है और बोलता है कि क्या वो अपना बर्थडे हायोन के साथ बिता रहा है, क्या वो आज का दिन अपने फैमिली के साथ नहीं सेलिब्रेट करता या फिर अपने लवर के साथ। युनसुक बोलता है ना ही उसकी फैमिली है और ना ही कोई लवर है। हायोन ये बात सुनकर उसे सॉरी कहता है। आगे दोनों को साथ में एक जगह खड़े दिखाया जाता है। युनसुक उससे लास्ट नाइट के लिए बातें करने की कोशिश करता है, पर हायोन उसे बोलता है कि उन दोनों को लास्ट नाइट के बारे में बात करने की जरूरत नहीं है और उस बात को पीछे छोड़ देना चाहिए। युनसुक भी उसे बोलता है कि हाँ, वो अब पास्ट की बात हो चुकी है। तभी हायोन के पास जिनयुक का कॉल आता है, पर हायोन उसका कॉल पिक नहीं करता और उसे मैसेज कर देता है कि वो उसे जल्दी मिलने वाला है और वो उससे आकर बात करेगा और फिर वो वहाँ से जाने लगता है ये बोलकर कि वो अब युनसुक से मंडे को मिलेगा। पर युनसुक उसे रोकता है और बोलता है कि उसने हायोन को बोला था कि एक पूरा दिन मतलब 24 घंटे और अभी 12 घंटे बाकी हैं। हायोन उसकी बात सुनकर चौंक जाता है और फिर वो बोलता है तो युनसुक क्या करना चाहता है, जिसे सुनकर युनसुक घबरा जाता है। आगे दोनों को युनसुक के घर बैठे टीवी देखते दिखाया जाता है, पर युनसुक बस हायोन की तरफ ही देख रहा होता है। तभी हायोन के पास अगेन जिनयुक का कॉल आता है।
और युनसुक उसे कॉल पिक करने के लिए अलाउ कर देता है। तो हायुन उसका कॉल पिक करता है और वो उससे हंसकर बातें करने लगता है। ये सब युनसुक देखकर नाराज होने लगता है। कॉल कट करने के बाद हायुन युनसुक के पास जाकर बैठता है। युनसुक हायुन को बोलता है कि कौन सा फ्रेंड इतनी रात को कॉल करता है। हायुन कहता है कि शायद उसके कोई फ्रेंड्स नहीं है। युनसुक कहता है कि उसके भी फ्रेंड्स है, पर हायुन बोलता है कि वो जानता है उसके कोई भी फ्रेंड्स नहीं है। युनसुक उसे बोलता है फिर वो उसका फ्रेंड क्यों नहीं बन जाता। हायोन बोलता है कि वो उस इंसान से फ्रेंडशिप नहीं कर सकता जिसने उसे किस किया है। ये कहकर वो किचन में चला जाता है। युनसुक कहता है पर हायोन ने ही उसे बोला था कि वो दोनों किसके बारे में बात नहीं करेंगे। हायोन अपसेट होकर किचन में खड़ा होता है तो युनसुक उसके पास जाता है और उसका नाम पुकारता है और उसे अपनी तरफ घुमाता है और वो हायोन को सॉरी कहता है। हायोन बोलता है कि वो किस बात के लिए उसे सॉरी कह रहा है। युनसुक बोलता है कि उसने जो किया उस बात के लिए। हायोन बोलता है कि युनसुक बस लोगों को कंफ्यूज कर रहा है और वो गुस्सा होने लगता है कि वो उसे सॉरी ना कहे। युनसुक बोलता है कि क्या हायोन कंफ्यूज है क्योंकि युनसुक ने उसे किस किया या फिर वो उसे सॉरी कह रहा है। और युनसुक हायोन का हाथ होल्ड करके उसे सॉरी बोलता है और कहता है कि वो अपनी फीलिंग के साथ ऑनेस्ट नहीं था और हायोन ने उसे कल जो कुछ भी हुआ उस बारे में बात करने से मना किया है तो वो उस बारे में बात नहीं करेगा और वो वैसे भी बीती हुई बात हो चुकी है। तो युनसुक अब नई शुरुआत करना चाहता है। वो हायोन को I like you बोलता है। हायोन बोलता है पर उसने बोला है कि वो तो उससे नफरत करता है जब से वो दोनों मिले हैं तब से। उसने बोला कि हायोन उसे अपनी शक्ल ना दिखाए। युनसुक उसे उन सारी बातों के लिए सॉरी बोलता है। हायोन उसे बोलता है कि उसे ये सारी बातें कभी भी किसी को नहीं बोलनी चाहिए और हायोन ने उसकी ये सारी बातें इसलिए सही क्योंकि वो युनसुक को लाइक करता है। ये बात सुनकर युनसुक खुश हो जाता है और वो हायोन को पीछे से हग करता है और उसे I love you बोलता है। हायोन उसका हाथ होल्ड करता है। आगे दिखाया जाता है कि युनसुक रूम के अंदर जाता है जहां हायोन सोया होता है और वो दोनों लास्ट नाइट इंटीमेट हुए थे। युनसुक हायोन के करीब जाकर उसे किस करता है और दोनों उस वक्त बहुत खुश होते हैं। आगे दोनों को साथ में ब्रेकफास्ट करते दिखाया जाता है और वो खाना युनसुक ने खुद बनाया होता है। हायोन उस खाने की तारीफें करता है और उसे खाना बहुत पसंद आता है। युनसुक कहता है कि वो पिछले दस साल से अकेले रह रहा है तो उसे खाना बनाना आता है। उसकी कोई फैमिली नहीं थी, वो एक ऑर्फनेज में बड़ा हुआ था। हायोन उसकी ये सारी बातें सुनकर उसे सॉरी बोलता है। युनसुक उसे सॉरी कहने से मना करता है और बोलता है कि उसे ऐसे ही रहना पसंद है क्योंकि इससे हायोन उसकी ज्यादा केयर करता है और वो उसके बारे में ज्यादा जानना चाहता है जो कि उसे बहुत पसंद है।
हायोन कहता है कि ये सब तो ठीक है, पर उसे ड्रामे की एंडिंग लिखनी होगी और वो युनसुक को रूम पे छोड़ता है, पर युनसुक अकेले रूम पे नहीं रहना चाहता और वो सैड होने लगता है और वो बाहर आकर हायोन से चिपक कर बैठ जाता है। हायोन कहता है कि क्या उसे काम नहीं करना, पर युनसुक उसे बोलता है कि वो यहीं बैठकर काम करेगा। हायोन बोलता है, पर उसी ने कहा था कि उसे लिखते वक्त अकेले रहना पसंद है। युनसुक बोलता है, पर वो चाहता है कि हायोन उसके पास रहे, जिसे सुनकर हायोन स्माइल करता है। वो युनसुक से पूछता है कि वो कब से हायोन को लाइक करता है। युनसुक मन में बोलता है कि 300 सालों से, पर वो कहता है कि जब से वो फ़र्स्ट टाइम उससे मिला तब से, और वो उसे एक चेन देता है और उसे हायोन को पहनाता है और वो दोनों किस करते हैं। आगे इवनिंग में युनसुक हायोन को उसके बिल्डिंग के बाहर तक छोड़ने जाता है और वो दोनों हाथ होल्ड किए होते हैं और दोनों बहुत खुश होते हैं। वो दोनों एक दूसरे को हग करते हैं। तभी वहाँ पे हायोन की दीदी और जिन्युक आकर खड़े होते हैं और ये सब कुछ देख चुके होते हैं और ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही और मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए।